असलाम अलेकों, वेलों वेलों को पूर पैशन रिफोर्सम्, आज मैं आप लोगो के साद शेयर करने वाली हूं, 10 मिन ब्रेक्फ़स्ट रेसिपी जोके है, मसाला फ्रेंच टोस्स रेसिपी, इसे बनाना बहुत असान है और बहुत डिलिशिस वरता है, तो चले बनाना स्टा आड मैं भाल करेंग्स यहां है, यह मिन रेक्षी जर्षी ने पस्टाइब डैच आप पुरी सी हल्दी, धन्या पॉडर, इस सब कुछ मैं अपने टेज्ट के हिसाब से ले रहूँ, इसमें मैं आट करूँ ही थोड़ा सा तवा हाला धन्या, इससे अच्छे से बीट करेंगे, एक हम अमलेट के लिए एक बीट आते हैं, इससे टेशिट, इसमें मैं आट करूँ ही थोड़ा सा दूद, जोके है रहा, टो टेबल से, इससे अच्छे से मिखते रहें, तो यह हमारा जो है बैटर रेडी हो गया है, यहाँ पर मैं पास कुछ ब्रेट स्लाइसे है, अगर आप थिक वाले यूज़ करेंगे तो जादा बेटर है, तो मैं इससे इसमें टिप करूँगी, इस तरीके से, और इमिडिटली से हम फ्राइ करेंगे, तो यहाँ पर मैं कवेल कर्चे से गरम किया है, इसमें आट ज़ झाल झालो पर खू हुप हो फ्राइए। यह बिद्कुल डान्ख है, इसे पाम दूंगी एक टेप में, अब अगर चाहे तो इसे ट्राइंगूलर शेव मुझी कट कर सेंगे, इसी तहीं के से मैं दूसरे वाले भी ब्रेड को फ्राइं कर दोगी, इस तरीके से जो अमारा जो को अब चीली विमेनिंग वे जाते हैं आप लगा सकते हो, ब्राइं अल्डूब रवाल inhal उना जाएंगूग लगा से एक टीली विमेनिव प्राइंगूंग अवाल चाहे लगाला बालर ओम जाएंगूलर तो हमारे मसाला फ्रेंच टोस्त बनकी बिल्कुर रेडिया आप इसे अज्ञाइ कर सकते हूं आपके पुर भी फिरिट चटनी या सॉस के साथ मैं इसे आपर सर्फ कर रही हूं टमाटो केचप और ग्रीन चिली सॉस के साथ I hope you like the recipe, don't forget to like, share, comment and do subscribe to my channel Do take care of yourself, मिठ यह पसे, next recipe में तब बिल्या लाफ बेस, bye